हेलो फ्रेंड्स, तो ये वीडियो में हम 7-Segment डिवाइस को इंटरफेस करेंगे LPC2148, जो कि arm7 का माइक्रो प्रोसेसर है, microcontroller है, राइट। तो ये आपको दिख रही है इमेज में, वो है कॉमन कैथोड 7-Segment, और इसकी pins A B C D up to G को हम पोर्ट 0.0 से लेके पोर्ट 0.6 तक कनेक्ट करेंगे। तो बेसिकली हम पोर्ट 0 यूज़ करेंगे LPC2148 arm7 का, ठीक है। और कनेक्शंस कुछ ऐसे होंगे, और हमारा टास्क है Counter डिस्प्ले करवाना। 0 से 9 तक वो काउंट करेगा, फिर अगेन 0 से स्टार्ट होगा। तो उसके लिए आपको ये वैल्यूज़ राइट करनी पड़ेगी ये ए टू जी पिन के ऊपर। फॉर एग्जांपल अगर मुझे 0 डिजिट चाहिए तो जी को छोड़ के बाकी सभी पिन्स पे मुझे 1 लिखना पड़ेगा। अगर 1 चाहिए तो खाली बी और सी पे मुझे 1 लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये वैल्यूज़ इस हिसाब से जनरेट की हुई है। और ये लास्ट जो आपको कॉलम दिख रहा है वो इसकी हेक्स वैल्यू है। तो बेसिकली हम ये हेक्साडेसिमल वैल्यूज़ है, इसको हम पोर्ट 0 पे राइट करेंगे, ठीक है। ये हमारा टास्क होगा। तो सबसे पहले हम सर्किट कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो ये मैंने LPC2148 already लिया हुआ है और उसको सप्लाई और ग्राउंड दिया हुआ है। तो हम 7-Segment डिवाइस लेते हैं सबसे पहले, और याद रखिए हमको कॉमन कैथोड लेनी है, ठीक है। तो ये कॉमन एनोड है, आ, यस कॉमन कैथोड। तो मैं कॉमन कैथोड 7-Segment ले रहा हूँ, ठीक है। और उसको जो कॉमन पार्ट है उसको मैं ग्राउंड करूँगा पहले, राइट। अभी हमारे कनेक्शंस पी जीरोस के साथ में फर्स्ट पिन होगी, फिर 1, मतलब A B C D E F and G, G के साथ में पी ज़ीरो पॉइंट सिक्स जो कि हमने ऑलरेडी यहाँ ली हुई है, ठीक है। जी के साथ में पी ज़ीरो पॉइंट सिक्स। तो ये हुई हमारी सर्किट, ठीक है। अभी हम कोड लिखेंगे। तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी एक प्रोजेक्ट क्रिएट किया हुआ है, ठीक है। और इसके अंदर एक सी फाइल भी क्रिएट की हुई है, इसी के अंदर हम कोड लिखेंगे। तो पहले इंक्लूड, उसके बाद हमको एक एरे डिफाइन करना है। तो ये मैंने ऑलरेडी इसको कॉपी किया हुआ था। तो ये एक एरे मैंने क्रिएट किया है, इसके अंदर वही वैल्यू है three F zero six five B four F six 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 D, ठीक है। और ये वैल्यू कैसे है मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हुआ है, मतलब कि ये वैल्यू हम वन बाय वन लिखेंगे। तो अभी हम मेन से स्टार्ट करते हैं प्रोग्राम हमारा, ठीक है, वॉइड मेन। उसके बाद हम इनफाइनाइट लूप, पहले हम एक काम करते हैं, डायरेक्शन डिफाइन कर देते हैं, क्योंकि हमारी पिन है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो से लेकर ज़ीरो पॉइंट सेवन तक है, तो एफ एफ मैं डिफाइन कर देता हूँ, मतलब कि लीस्ट सिग्निफिकेंट एट बिट है उसकी डायरेक्शन आउटपुट सेट हो गई है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है हमको, आ, एक लूप लेते हैं, इनफाइनाइट लूप, क्योंकि हमको कंटिन्यूस Counter चाहिए, ठीक है। और उसके अंदर मैं एक फॉर लूप लूँगा, क्योंकि मुझे बेसिकली ये वैल्यू सारी वन बाय वन पास करनी है, ठीक है। तो मैं एक इंटीजर ले लेता हूँ, इंटीजर जे, और for j is equal to zero, j less than ten, क्योंकि हमको ज़ीरो से नाइन तक जाना है, और जे प्लस प्लस, ठीक है। और इसी के अंदर हम ये लिखेंगे I O zero set is equal to test of j, ठीक है। तो मतलब कि वन बाय वन ये वैल्यू जाएगी। ओके, इतना हो गया। मैं मेन को क्लोज कर देता हूँ, इतना हो गया। लेकिन अभी मुझे Counter चाहिए, तो पहले जब ज़ीरो जाएगा उसके कुछ देर बाद वन जाना चाहिए, ठीक है। ये वन जाएगा, लेकिन प्रीवियस वैल्यू भी रहेगी, तो मुझे क्लियर करना पड़ेगा। तो मैं सभी को क्लियर कर देता हूँ, सभी पिन को, ठीक है। अभी ये कंटिन्यूस होगा तो मुझे थोड़ा डिले भी चाहिए इन दोनों के बीच में, ठीक है। और ये डिले को हम यहाँ कहीं पे डिफाइन कर देते हैं, वॉइड डिले और इंटीजर के, और मैं इसको यूज़ कर देता हूँ फॉर लूप को, लेकिन यहाँ पे आएगा के, के प्लस प्लस, और यहाँ पे हमको बड़ी वैल्यू रखनी पड़ेगी, ठीक है। डिले है बेसिकली। तो ये हमारा प्रोग्राम हो गया। अभी हम इसको रन करते हैं, पहले इसको चेक कर देते हैं कोई एरर है कि नहीं है, ठीक है। कोई एरर नहीं है। अभी मैं इसका पाथ कॉपी कर देता हूँ जिससे कि मैं हेक्स फाइल लोड कर पाऊँ। ये हमारी सर्किट है, इसके अंदर मैं वही पाथ पे जाता हूँ। ये हेक्स फाइल क्रिएट हो गई है और अभी हम चेक करते हैं इसको। ओके, Counter तो है लेकिन डिले काफ़ी फास्ट है, तो डिले को थोड़ा बढ़ा देते हैं, ठीक है। और फिर से रन करते हैं इसको, और इस बार आप देख सकते हैं कि हमारा Counter प्रॉपर वर्क कर रहा है, ज़ीरो टू नाइन, राइट। तो इस हिसाब से आप सिंगल डिजिट 7-Segment को इंटरफेस करके Counter बना सकते हैं। तो ये वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा है तो मेरे वीडियोस को लाइक करिए और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.